दोस्तो स्वागत है आप सभी का Fantasy Gram के एक और कमाल के वीडियो के अंदर मैं दोस्तो आज जो मैच खेला जाएगा मुंबई वर्सिस डहली के बीच में वो इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं तो वीडियो को एंद तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपको बहुत बढ़िया रैंक ला करके देने वाला है चलिए शुरुआत करेंगे दोस्तो डिरेक्ली पिछ रिपोर्ट के साथ लिकिन अगर आप लोगोंने लाइक नहीं किया हैं तो फटा फट दोस्तो लाइक जरूर कर दीजिए देखो दोस्तो मुंबई में मैच खेला जा रहा है आपको पता है मुंबई में क्या होता है मुंबई में सबसे पहली बात मैं आपको बताता हूँ पिछले बार भी मैंने आपको बताया था कि शुरुआती जो 6 ओवर्स होते हैं दोस्तों इसमें काफी जादा स्विंग देखने को मिलती है काफी जादा मुमेंट देखने को मिलता है शुरुआती 6 ओवर्स में तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं कि बैटिंग फ्रंड्ली पिश जरूर रहती है तो रहेगी लेकिन शुरूआती विकेट्स आपको बचाने होगी क्योंकि कई बार आप सुछुरूआती मैच के अंदर में देखाते हैं तो ट्रेंड बोल्ड ने आते ही विकेट्स तो आज भी याद रखी दोस्तो बैटिंग पर जरूर है लेकिन शुरुआती विकेट्स थोड़े से बचाने होते हैं अगर आप वो नहीं बचा पाएं क्योंकि यहां सुरुआत में फास बुलर्स के लिए मदद काफी जादा रहती है चलिए टोटल मैचेस 112 बैटिंग फस्त ने 50 जीते हैं बैटिंग सेकेट ने 61 जीते हैं एबरेज स्कोर दोस्तो बैट फस्त का 169 गया है हाईस स्कोर 235 है के क्यार ने लोएस स्कोर कराये दोस्तो 66 ठीक बिलोव स्कोर 150 की न स्कोर गया हुआ है मतलब हम उम्मीद कर सकते कि स्कोर बढ़िया जा सकता है अगर आप विकट बचा लेते हो शुरुगात में तो चलिए हला कि अब तो वैसे भी स्कोर जा सकता है पिछले साल की अगर आपन बात करने दोस्तों देखी किते बढ़िया-बढ़िया स्कोर आपने देखा जादतर पहले मैंच में स्कोर कम जाता है यहां भी देखी पहले मैंच में कम स्कोर गया मुंबई 125 पर और यहां पर राजस्तान चेस कर गई ठीक है ट्रेंड बोल्ट खतरनाक रहे थे तो टीम और सूरिया भी नहीं थे तो अगर आप भी मैं फिलाल में बात कर अज और सूरे भात तो मुंबई के पहले बतिंग आती हैर जल्दी विकर जाता था ऊस्तुर्य अखर बींदर में ऐ laugh पोहिष शर्मा ने बहंकर फोडाता वही है। 65 बनाए थे, 170 दिली ने बनाए थे, मुंबई चेस कर गई थी, रोहिष शर्मा का बल्ला खतरनाक बोला था, 65, डेविड बोर्नर का भी बल्ला बढ़िया बोला था, इशान के सन ने 31 बनाए थे, तिलाग बर्मा ने 40, टिम बिड बोर्नर कि इनकी पर्फोमेंस बापिस से ठीठाक आ सकती है, इस मैच के तौर पर, चलिए, अगर आप लोगों ना, दोस्तों, माई 11 सर्कल साइन अप नहीं कर रहा है, तो कर लो दोस्तों, मैं आपको बता दू, बड़ा फायदा मिल रहा है, 1500 रोपे साइन अप बोन जा करके साइन अप कर लीजिये, साती साथ में आपको पता है, माई 11 सर्कल में फॉस प्राइज ही एक करोड है, डेली के डेली आपको एक करोड प्राइज देखने को मिल रहा है, तो साइन अप कर लीजिये, और साती साथ में आपको मालुम है, कि यार फिर से आपको 20% extra cash bonus देखने को मिल रहा है, deposit के उपर, तो coupon code इस्तमाल कर लेना, link में आपको coupon code दे रखा है, description में भी आपको coupon code दे रखा है, अगर आप दोस्तों 1000 रुपए deposit करेंगे, आपका amount बन जाएगा 1200 रुपए, तो जितने लोगों ने अभी तक deposit नहीं मारा है, आप deposit कर सकते हैं, और आप 200 रुपए जो मिलेगा extra, वो real case है, दोस्तों 100% usable है, आप 100% use कर पाएंगे उसको, ठीक है, तो आपके 1000 रुपए सीधे 1200 रुपए बन जाते हैं, कहने का मतलब यह, link आपको description में दे रखी है, सिर्फ उनके लिए ही यह फाइदा है, चलिए, Mumbai की playing 11 की बात करेंगे दोस्तों, Mumbai की playing 11 काफी बड़िया नजर आ रही इस मैच के तौर पे, क्योंकि भाईया, सूरिया भाव वापस आ गए है, और हम देख रहे हैं कि Mumbai की बैटिंग अभी कुछ तिनी बहतर हुई नहीं है, लेकिन सूरिया भाव के आने से बैटिंग काफी उंदा होते ही नजर आ सकती है, और इस साथ ही साथ में दोस्तों, बोलिंग तो बैसे भी पिछले मैच में रण नहीं बनाये लेकिन बोलिंग ठीक टाक नजर जरूर आ रही है, बोलिंग भी बड़िया नजर आ रही है, बैटिंग भी बड़िया नजर आ रही है, अब हम कह सकते है Mumbai Indians बापस से अच्छा कर करना स्टार्ट यहां से कर सकती है, क्योंकि खासकर सूर्या के आने से टीम बैटिंग में उंदा करना स्टार्ट कर सकती है, बन्यूपर 33 का है, है थोड़ी ऊपर नीचे रही है, ठीक है, तीन मैच से थोड़ा ठीक नाजर आ रहे थे पिछले मैच में आ करके जल्दी तो बस ट्रेंड बोल्ट खत्रा रहेंगे तो ट्रेंड बोल्ट पर यह आउट कर गए आज हाला कि मेरा मानना है रोई शर्मा थोड़ा बढ़िया कर सकते हैं तो रोई शर्मा के साथ दोस्तों मैं honestly बहुत जादा जाओंगा अल्मोस समझ लो 90% रोई शर्मा मैं जाओंगा आज ग्रेंड लीग खेलने में रोई शर्मा मैं 90% रखूंगा दो टीम में मैं कप्तान करूंगा ठीक है ग्रेंड लीग में रोई भाई को मैं दो टीम में कप्तान कर रहा हूं ठीक एक बड़िया बिकल बन रहा है रोई शर्म ठीक है recent form उपर नीचे इनकी हमेशा चलती है आपको पता है कभी performance आएगी कभी नहीं आएगी मुंबई की तरप से last year बढ़िया खेले थे 30 की average साथ 404 बनाए थे इनोंने अगर मैं बात करूँ इस मैच के तोर पे बढ़िया हो सकते है क्योंकि पिछले 3 मैच में इशान किशन ने कुछ खास नहीं किया है तो हो सकता है इस मैच के अंदर में कुछ बढ़िया करते हुए न जा रहा है शूरिया भाव भईया बापेस आ गए है आते ही आग लगा सकते हैं शूरिया भाव बिलकुल chances हो रहा है आग लगाने के 31 का average है venue का बहुत कमाल का है भईया ठीक है head to head थोड़ा कम है recent form बहुत तगड़ी चली है 43 का पिछले साल average था 605 रन बनाए थे सूरिया भाव मुझे लग रहा है आते ही आग लगा सकते हैं तो दोस्तों मुंबई की तरफ से सबसे बड़िया बिकल्फ कप्तान के हैं हलाकि रोष शर्मा को मैं दो टीम में कप्तान कर रहा हूँ तो सूरिया भाव को आप जरूर रखिए यह बड़ी अपिकल्प हो सकता है डिवॉल्ब रबिज दोस्तों नहीं जाओंगा यार ठीक है अब बित्ता भिकल्प अच्छा नहीं बनेंगे सूरिया भाव आ गए अब भले ही नंबर्स आप लोग देख लो नंबर्स आपको दिख रहे हैं मैं इनके साथ नहीं जाने वाला हूँ और बेन्यू स्रेट्स तो बहुत खराब है इनके चलिए इसके बाद बात करें दोस्तो तिलक बर्मा पहली बैटिंग जा सकते हैं दोस्तो चेजिंग अब उत्ता भैतर भिकल्प नहीं लग रहे हैं क्योंकि यहां पर सूरिया भाव आ गए तो सूरिया भाव के आते इतना बड़िया भिकल्प बनेंगे नहीं पहली बैटिंग में बहुत भिकल बन रहे हैं जह सकता हूँ चलिए अगर güल्प बात करें डोस्तो हार दिकपंडिया दौनों जागर जाएंगे है हम वीडियो में भी क्र कर के गए थि कि हारदिक पंडियार ऑफ। प्रेंट बोल्टने थे किस तरह से विकेट शटका है कियो हार्दिक पंडया शुरुवाथ में नई बॉल सा जाने जाते नहीं बढ़ियर डालता है अर्द कि ये ये जब कि आना चाहिए था दोश्तों तो अब थोड़े अपन फॉसर पिछले मैच में भी आना चाहिए था नहीं आए बैटिंग तो बड़िया कर रहे थे यार बड़ी अटेच्में नजर आ रहे है विकल बच्चा है दोस्तो इने भी न दो टीम में कप्तान करके चलना क्योंकि अगर बोलिंग करने आ गए न हार देख तो और अंदा बिकल बन स बाली है आप नई बॉल बहुत अच्छी कर सकते हो ठीक है और डालना भी चैए नई बॉल हार्दिक पंड्या को क्योंकि यहां पर डाली आपने विकट्चत का है यहां तो और अच्छी पिष्टी आपके लिए जहां अच्छी थी आपने करने नहीं आए तो दो टीम में कुछ खास नजर आए नहीं आपने देखा पहली बॉलिंग में अच्छे नजर आ रहा है बात की बॉलिंग में इतने खास बिकल्प नजर नहीं आ रहे है प्यू शावला बिकल्प तो है एकाद विकट्ट तो ले ही जाएगा लेकिन मैं ज्यादा ट्राइण नहीं कर रहा पीव शावला को मैं थोड़े फास बॉलर्स जादा जाओंगा ठीक है हाला कि दिल्ली के विकट्ट जरू चटका सकते हैं इकाद जस्परीद बुम्रा दोस्तों आपको पता है दोनों जगे जाएंगे आस दो मैस लगातार बुम्रा के खराब होगे दो मैस लगातार है तो रखियेगा जुरू बुम्रा अच्छा बिकल्प हो सकता है बछो। बात की में भी है बहुत कम जाओंगा बात कि बहुत कम धब कूराकाbas बोसे बीडियो में बहुत दोस्तों बहुत बेल्द ही काता है और भाई साब न आते ही तीड़ु चेट पहली बोलिंग में बहुत उंदा विकल्प हो रहे हैं, बात की बोलिंग में भी विकल्प है लेकिन देख लेना कितनी टीमों में आप जगा पना बना पाओगे बात की टीमों वह आपके उपर डेपेंट करेगा, चलिए, इसके बाद नुवान तो सारा दोस्तों अब तो या अगर थास विकल्प लगनी रहे है दोस्तों बस एक विकेट हो सकता है, अगर इंपक के तौर पे वापिस से इस्तमाल कर रहे है तो एकाद विकिट ले सकता है लेकिन मुझे बढ़िया विकल्प नजर नहीं आ रहे हैं, चलिए, इसके अलावा बात करते हैं दोस्तों हम ड क्योंकि पिछले मैच मों किश्कुमार बाहर थे यह प्लिंग 11 नजर आ रही है दिल्ली की चलिए प्रदभी 100 से स्टार्ट करेंगे दुस्तों यार देखो यार मुझे यार परस्टनली उत्ते बढ़िया बिकल्प नहीं लग रहा है पहले बटें को कुछ चिमों में चले जा आएगी दू तेम में आएगी नहीं फिर यार ठीक है तो दिक्कत में फश्क होगे तो ग्रेंड लीग में ट्राइग करो यार एना दू-तीन टीम में जा रहा हूं ऐसा कुछ ज्यादा खास भी ट्राइग नहीं कर रहा है अलाकि एक चीज़ है कि बच जाते हैं तो अच्छ करियर 40 का लेकिन मुंबई के सामने एक रन और ज्यादा बनाते हैं तो अच्छा विकल्ब है यार वाइस केप्टन के बहुत उम्दा विकल्ब बन रहे हैं दोस्तों वाइस केप्टन कर सकते हो ज्यादता टीमों में पर्फॉमस देखो यार बंदीगी क्या चाहिए यार ए यार मैं खराब नहीं जाओंगा यह देखो खराब नहीं जाता बंदा मतलब कुछ ना कुछ अपन को वाइस केप्टन के विकल्ब रहते हैं अभी 50 नहीं आई है क्या आ गई एक तो आगई एक मुनंचास बनाए एक में 52 बनाए आज डेविड बोर्णर बापिस से थोड़ यह बोल रिशाब पंत नहीं है आया गुमाया आउट हुआ यह बोर रिशाब नहीं है यह रिशाब है कि घुमाता भी है और डिफिकल्ट जो बॉल आती उसको डिफेंस करके खेल भी रहा है यह अलग ही है मतलब 2.0 कह सकते हैं आप इनको टी है तो 34 का एवरेज है लेकिन इस मैच में कुछ अच्छा कर सकते तो मैं जा रहा हूँ दोस्तो क्योंकि यार ऐसे टाइम पर बड़े प्लेयर को छोड़ना सही नहीं है जब पर्फॉर्मस ना करी हो आप देख लो खुदी अभी पर्फॉर्मस करी नहीं है इसने तो आप अपन छोड़ दें जब बजाए पर्फॉर्मस आने के चांसे बन रहे हैं तो सई नहीं है आप रुट मैरी होते ही टाउनने गोमाज जो गोमाने वाले वल्लेवाज है आप आइपल करियर भी देख लो ऐसे हवा मैं बाते नहीं, उननीज का अभरेज है यार 19 का अभरेज मतलब बहुत गटिया अभरेज होता है दोसों, मतलब भाहयाद गटिया कैदलो आप इसको बहुत खराब आभरेज आए ठीक है मतलब चल गए तो चल गए तो चल गए इसी टाइप के है नहीं तो चल नहीं नहीं है गुमा गुमा के खेल रहे हैं और यह सई तरीका नहीं है खेलने का है ना तो गुमाता तो है रहा हमारा है है लेकिन पर्फॉमेस करता है गुमाता तो रसल भी है पर्फॉमेस करता यह लेकिन यार यह ना मुझे खीवार ऐसा लगता है कि आखो पर पठी बांद के गुमा रहे हैं मतलब बस बॉल आ रही है और गुमा रहा है और आउट हो रहे हैं लेको तीन मैंसे चले नहीं है तो इससों मैं अनुसली बता दू तो मैं तो रख रहा हूं थेको बुराई भ अच्छा बिकल्फ है लेकिन रख नहीं पाएंगे रख तो सकते हैं विकल्फ तो है दोस्तो विकल्फ तो है दोस्तों विकल्फ तो है तो small league में तो शायद ना बना पाएं पंजगे, वो team telegram पे मिल जाएगे आपको, लेकिन बिकल्प हो रहे हैं stups, ठीक है? मुंबई की team से मुंबई के सामने खेल रहे हैं, तो बिकल्प तो हैं, जग्या बनाओ, कैसे बना पाओगे team में देख लेना, grand league में, कुछ जगे तिलक बर्मा को छोड़के जग्या बना लेना, और बाकी वाकी कुछ-कुछ जैसे किसी जगे इशान को छोड़ा है, रिशाप बातर रखो, लेकिन कुछ-कुछ ऐसे player होते हैं, आपन रिस्क लेते हैं, इशान किशन हुआ कुछ जगे रखेंगे, कुछ जगे छोड़ेंगे, ठीक है, और इसके अलावा अपना रिशाप पन्त तो मैं बहुत जादा जा रहा हूँ, हलाकि एका-दो टीम हम जहां छोड खेला करते थे तो अब बहुत चांसेस हो सकते हैं, अक्षर पड़ल की बात करूं दूस्तो, अक्षर पड़ल ने 11 मैचेस में 7 वेकेट बेन्यू पर चटका हैं, 19 में 12 वेकेट्स हैं, एवरेज पर्फोमेंस आईगी तो मुझे इतने बहतर बिकल्प नहीं लग रहे, आप यहीं भी होंगे बाहर तो भी अच्छा भिकल्प नहीं है दूस्तो, नौर क्या भाईयह है पहली बोलिंग में भी, बात की बोलिंग में भी तो है लेकिन बाद में कम ट्राइ करूंगा, उन्हेल हमाई 90% जाओ, बात की बोलिंग में आप लोग 40-50 कर लेना, मतलब बात की बोलेंगों थोड़ा बहुत कम कर देना ये कहना चाहरा हूं पहली बोलेंगों थोड़ा जितनी वीटी में बना रहा है उजातर चले जाना इसके बाद अगर अपन बात करें इशान सर्मा आज नहीं लग रहा है अच्छा दूस्तों भी कल ठीक है बाकी देखो यार ठीक ठाक और इशान का कुछ ज्यादा खास नहीं हूआ तो वह कुछ खास कर सकते हैं और शूर्य भाई आ रहा है अगर उनमें से विकिट गिरा भी भी तो फिर शूर्य भाई भी नहीं किरने देंगे मारेंगे पहले तो सूर्य भाई तो समझ यह बात को तो इशान यसलिए बढ़ि बात की में मत रखना विकेट टेकर है प्रॉपर विकेट जरू चटका के देता है फैंडी स्मॉन देता है मैचस में विकेट्स भी बढ़िया है बात की मैं नहीं कि कोई डेथ उबस कर सकते हैं डेथ में मुबई भी विकेट फूलती है कुल दी प्याद आपको खिलाएंगे नहीं यह लोग अब रिकी भूई को भी नहीं खिलाएंगे यह लोग अब इन सबको तो मौका मिलने ही पा रहे हैं ठीक है चलिए बाकी दोस्तों अगर आप लोगो ने टेलीग्राम चैनल जोईन नहीं करें तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखिए वहां से अगर कि आप लोग टेलीग्राम चैनल जोईन कर सकते हैं फटा फटा जाओ टेलीग्राम चैनल जोईन कर दो चैनली दोस्तों टीम के बारे में बात कर लेते हैं, अगर मैं टीम की बात करूँ तो यार बिकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे उंदा बिकल्ब हो रहे हैं, रिशाप पंथ इस मैच के तौर पर रिशाप पंथ आपको मैक्सिमम जगह जाना है, उसके बाद दोस्तों इशान क में लगवकं 70% जा रहा हूँ, ठीक है, तो इशान के संड रहेंगे मेरे पास, और जहां मनें इशान के संड नहीं ले रहा हूँ, वहाँ पर मैं इस्टप 90% आलमोस्ट टीमों में मेरे पास रहें, 90% टीमों में रिशाब पंथ, 70% इशान किशन जा रहा हूँ, ठीक है, और वहीं अगर मैं बात करूँ, इस्टप्स में जा रहा हूँ, दोस्तो करीब 30-40%, मतलब जहां रिशाब पंथ और इशान किशन ड्रॉप हुएं, वाप जगर रिशाब पंथ किशन आएगा स्टप्स, क्योंकि स्टप्स भी बढ़िया विकल्प है, स्पैंच के तौर पर खराब विकल्प नहीं है, इशान किशन और फिलाल में रिशाब पंथ, ठीक है, लेकिन स्टप्स ट्राइज जरूर करना है, मैं पहले भी बता चुक आपको, डेविड वोडनर रहेंगे दोस्तों मेरे पास, ठीक है, तिलक बर्मा है, और रोई शर्मा है, और स्टी साथ में अपने भाव कांगए, भाव ये रहे, सूरी कुमार यादब अपने पास जरूर रहेंगे, सबसे ज़्यादा आपको, बैटिंग सक्षन में सूरी सूरी कुमार यादब को, इसके बाद रोई शर्मा भी बड़ी अटच्मे नजर आए, पिछले में से भले जल्दी आउट हुए है, लेकि रोई शर्मा भी काफी उम्दा बिकल बन रहे है, रोई शर्मा रखिये, डेविड बर्मा पर बहुत जगह रिस्क लूँगा, तिल समझ रहे हो, स्टफ चले जाओ, और मतलब इस तरह से करना कोशिस की थोड़ा रिस्क लेना चेजिंग में, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि सूर्या भाव, रोई शर्मा और इशान के संतीन और बढ़िया खेल जाए, तो तिलक के पास मौका कम रहे चेजिंग के अंदर में, तो कुछ जगे पे तिलक बर्मा की जगे आपको क्या करना है, स्टफ यशान के संद की जगे कुछ जगे पे स्टफ अपन ला रहे है, और एक और काम और करना है, तिलक बर्मा की जगे कुछ जगे पे प्रदभी सो, इस तरह से करना, लेकिन थोड़ा सा पहली बैटिंग में त तिलकबर्मा जादा जाना, गर चेजिंग आ जाया है, तो तिलकबर्मा कि जगे आपको कुछ जगह पर प्रदभीष आए, कुछ जगह पर मद बेंसरे प्रद्वीशां करना है, कुछ जगह पर स्थाप्स करना, यह मैं कहना चारूँ आप से, ठीक है, चलिए, तो प्लाल में करियर देखाया मैंने आपको नंबर्स भी देखाया कि कुछ खास राणी आई पेल करियर इनका कि बहुत आउस आउट इस्टेंडिक हो कि बहुत तारीफ है बन करें तो ऐसा कुछ भी नहीं रहा है मिचल मार्स का हमें सासे रहे हैं धुक्यवास टाइप प्लियर आई पेल के तो मिचल मार्स रख रहे हैं पन इंटरनेशनल में ज्यादा बड़ी अपले रहे हैं बहुत लोग कहेंगे तो मिचल मार्स को क्या कह रहे हो है न वहीं लोग है आखों पर पट्टी मानने वाले जो समझते नहीं है ठीक है जिनने मैं कहता हूं कि यार मतलब देख करके भी देखा जो लोग करते हैं तो मिचल मार्स यार आईपल में अच्छा नहीं रहा है करियर वाइस इंटरनेशनल में थोड़ा ठीक है आईपल का करियर में ने दिखा है था आपको ठीक है तो मिचल मार्स आज चांसे होने चाहिए कि आप तो फोड़ेगा तीन मैच खराब कर चलिए आपने लगा तर चलिए तो रख रहे हैं अपन यहां पर हार्दिक भाई को भी रख रहे हैं अपन ठीक है अक्षर पटेल थोड़ा कम जा रहा हूं दूस्तों मुझे इत्ता बड़ी अविकल्प जरूर जाएंगे सुमित कुमार बड़ी अविकल्प नहीं है अब हैं यहां पर बोल्ली loved growing औजा बात कि भी विकल्प यह दो और बॉम्रा हर जगैं परफॉम्स कर जाएगा पहली बात की बैर जाइजőlगै करना चाहिए बरफोर में Gentना नवकत नमे spins नुद्हाज gift मुंबई के साफ से रखा है कि मुंबई की पहली बोलेंग आ रही तो गोट जी रखूंगा मैं ठीक है और अगर बाद में आईगी तो कोट जी नहीं रहेंगे मेरे पास खली लेमद रहेंगे खली लेमद बड़ी अविकल्प है हमारे एक बाइसाब छूट रहा है उन्हें मै पहली बोलिंग में तो रिखा रहा है ये थोड़ी टीम में स्मॉली के साथ मुझा रहा हूं उस साबसे अभी मैंने फिलाल स्वाल में एक बैसिक टीम बनाईए कि कोट जी टाह्त बर करता है तो पहली वोली के साथ रुख लिए है तो समाझ गया एक खाली लेमद अगर पहली के ट्राइब कर रहा हूं स्मॉल लिग में होगा नहीं होगा टेलीग्राम पर दिख जाएगा कप्तान फिलाल में अपने सूर्या भाव को की है वाइस कप्तान अपने डेविड वर्णर को की है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप से पिंट के साथ ही चले जाओ सूर्या आणि मैं आपको डेली बता रहूं बचीवी टीमो में रोट भाई अपने डेविड भोटनर भाई अपने हारदिख भाई अपने मिछल मार्च भाई अ-ठीक है 50% जो है इन सब को कर रहा हूं इस तरह अगर प्रडिक्शन कर रहा हूं कि सूर्य भाउ से मुझे काफी उमीद है पहले मैच के अंदर मैं सूर्य भाउ 50% बच यूटीव में मैं अपने इनको जा रहे हैं और मैंने आपको रोटेशन बताया स्टप्स हुआ स्टप्स लाना है इस तरह टीम बनाना बाकि इनको कंडिशन लगाना और रोटेशन किस तरह से करना है जो प्लेर अपंज आप चोड़ रहे थे हैं जो मैंने आपको बताया था शुरुआत में उस तरह से आप उन्हें लेने की कोसस करिएगा इस तरह टीम बनाना 50% सुरकुमारी अदब कप्तान कर लेना बाकी बच्चे हुए मैं आप उन्हें कप्तान वैस कप्तान करना तो यह दोस्तों मेरा प्रेडिक्शन पसंद आया तो लाइक जरू कर दीजे फटाफट बाकी टेलिग्राम चैनल को जोइन कर लीजिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पेंट कॉमेंट डाना जगर मिल जाएगी थैंक यू एंड थैंक यू सो मज़ दोस्त